प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने delhi के प्रगति मैदान के भारत मंडपम में सातवीं भारतीय मोबाइल congress 2023 का उद्घाटन किया। इस कार्यक्रम के दौरान pmmodi ने आयोजित प्रदर्शनी का भी मुआयना किया।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज delhi में प्रगति मैदान के भारत मंडपम में एशिया के सबसे बड़े टेक्नोलॉजी मंच india मोबाइल congress IMC 2023 का उद्घाटन किया। pmmodi ने कार्यक्रम के दौरान 100 5G लैब्स का ऐलान भी किया। सम्मेलन में बोलते हुए pmmodi ने कहा कि 21वीं सदी की तेजी से बदलती दुनिया में ये घटना करोड़ों लोगों की किस्मत बदलने की क्षमता रखती है। एक समय था जब हम भविष्य के बारे में बात करते थे, जिसका मतलब अगले दशक या अगली सदी, लेकिन आज टेक्नोलॉजी में बदलाव के कारण हम कहते हैं कि भविष्य यहीं और अभी है।
साथियों, 5G लॉन्च के एक साल के भीतर ही भारत में करीब 4 लाख 5G बेस स्टेशंस बन गए हैं। इनसे देश के 97% शहरों और 80% से ज्यादा पॉपुलेशन को कवर किया जा रहा है। भारत में पिछले एक वर्ष में मीडियन मोबाइल ब्रॉडबैंड उसकी स्पीड करीब करीब 3 गुना बढ़ गई है। मोबाइल ब्रॉडबैंड स्पीड के मामले में भारत एक समय था 118 से हम वहां पर अटके पड़े थे, आज 43rd पोजीशन पर पहुंच गए हैं।
pmmodi ने आगे कहा कि हम 6G तकनीक के क्षेत्र में अग्रणी बनने की दिशा में आगे बढ़ रहे हैं। इस दौरान pmmodi ने 2G घोटाले का जिक्र करते हुए यूपीए सरकार पर तंज भी कसा। pmmodi ने कहा कि हम देश में न केवल 5G का विस्तार कर रहे हैं, बल्कि 6G तकनीक के क्षेत्र में अग्रणी बनने की दिशा में भी आगे बढ़ रहे हैं। हर कोई जानता है कि 2G के दौरान क्या हुआ था। हमारी सरकार के दौरान 4G का विस्तार हुआ, लेकिन हम पर कोई दाग नहीं लगा। मुझे विश्वास है कि भारत 6G तकनीक में दुनिया का नेतृत्व करेगा।
6G के क्षेत्र में भी लीडर बनने की दिशा में बढ़ रहे हैं। हमारे यहां 2G के समय क्या हुआ था शायद नई पीढ़ी को पता नहीं होगा, लेकिन ये जरूर कहूंगा कि हमारे कालखंड में 4G का विस्तार हुआ, लेकिन एक दाग भी नहीं लगा है।
pmmodi ने देश में स्टार्टअप पर भी जोर दिया और कहा कि देश दुनिया के शीर्ष तीन स्टार्टअप इकोसिस्टम में से एक बन गया है। pmmodi ने कहा कि समय के साथ हमने यूनिकॉर्न की एक सदी बना ली है और दुनिया के शीर्ष तीन स्टार्टअप इकोसिस्टम में से एक बन गए हैं। साल 2014 से पहले भारत में महज कुछ 100 स्टार्टअप थे, लेकिन अब ये संख्या एक लाख से ज्यादा हो गई है। भारत में औसत मोबाइल ब्रॉडबैंड स्पीड पिछले साल में तीन गुना बढ़ गई है। मोबाइल ब्रॉडबैंड की स्पीड में जहां पहले हम 118वें स्थान पर थे, आज हम तैंतालीसवें स्थान पर पहुंच गए हैं। pmmodi ने आगे कहा कि चाहे वो तकनीक हो, चाहे वो कनेक्टिविटी हो, चाहे 6G हो, चाहे एआई हो, साइबर सिक्योरिटी हो, सेमीकंडक्टर हो, ड्रोन हो, डीपसी हो, आने वाला समय बिल्कुल अलग होने वाला है। हमारी युवा पीढ़ी देश के भविष्य का नेतृत्व कर रही है। हमें गर्व है कि दुनिया अब made in India mobile phone का उपयोग कर रही है। pmmodi ने कहा कि भारत में विकास का लाभ हर वर्ग, हर क्षेत्र तक पहुंचे। भारत में संसाधनों का सभी को लाभ मिले, सभी को सम्मानजनक जीवन मिले और सभी तक टेक्नोलॉजी का फायदा पहुंचे। इस दिशा में हम तेजी से काम कर रहे हैं। इस मौके पर IT मंत्री अश्विनी वैष्णव ने कहा कि टेलीकॉम इंडस्ट्री डिजिटल india का प्रवेश द्वार है। आज ये एक उभरता हुआ क्षेत्र है जो घोटालों और मुकदमेबाजी से बाहर आया है। आज भारत में दूरसंचार उद्योग 5G रोल आउट, सस्ते डेटा और दूरसंचार तकनीक के निर्यात के लिए पहचाना जाता है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने रिलायंस जियो कॉर्नर का दौरा भी किया। IMC 2023 में लगभग 22 देशों के एक लाख से अधिक प्रतिभागी भाग लेने वाले हैं। इनमें लगभग 500 सीईओ स्तर के प्रतिनिधि, 230 एक्सहिबिटर्स, 400 स्टार्टअप और अन्य हितधारक शामिल होंगे। एशिया के सबसे बड़े टेक्नोलॉजी मंच पर AI application, edge computing, industry 4.0 और india स्टेक को लेकर भी नई जानकारी मिलेगी। कैमरामैन विदर्भ के साथ प्रदीप कुमार, total news, delhi.